निफ्टी का नंबर टेक महिंद्रा जिस पे रिएक्शन देना है। कांस्टेंट करेंसी में आए point seven percent Q on Q improve हुई थी। सारे नंबर्स कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेशंस पे खरे उतर रहे थे, स्लाइटली अहेड थे। एफएनओ के छह नंबर्स पे रिएक्शन देना है। पहले तीन रखता हूं, डीएलएफ, इंटरनल्स अच्छे, यूबीएल और एमजीएल दोनों की हाईलाइट थी, बढ़िया मार्जिन एक्सपेंशंस। प्लेट फ्लिप करिएगा। उसके बाद AU small finance, Ramco cement और एम्फेसिस। एयू स्मॉल के नंबर सारे अच्छे, सिर्फ एसेट क्वालिटी थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग। रैमको सीमेंट्स के नंबर फीके, एम्फेसिस के नंबर्स हाईलाइट ये कांस्टेंट करेंसी में आए, गिर गई 0.1 परसेंट, तो कमजोर आंकड़े थे। प्लेट फ्लिप सोबा लिमिटेड, आज अनामुडी रियल एस्टेट कहा जा रहा है सूत्रों के हवाले से नेटवर्क एक्सक्लूसिव पांच परसेंट अपना हिस्सा, बेसिकली गुजरात गोदरेज परिवार जो है उनकी एंटिटी पांच परसेंट हिस्सा बेचेगी, यानी कि आधा हिस्सेदारी बेचने की तैयारी कर रही है। आरबीएल बैंक कल जो लार्ज ट्रेड्स हुए थे, मॉर्गन स्टैनली ने सवा करोड़ शेयर्स और सोसाइटी जनरल ने सत्तर इकहत्तर लाख शेयर्स खरीदे। <clears throat> कुछ और खबरों वाले stocks में Hero MotoCorp, income tax appellate tribunal ने इनके फेवर में जजमेंट दिया है। मैनकाइंड फार्मा ने एक बढ़िया भारत सेरम का साढ़े तेरह हजार करोड़ का एक्विजिशन करा। एसजेवीएन को लेटर ऑफ इंटेंट मिला है राज्य सरकार से तेरह हजार नौ सौ करोड़ रुपए के आसपास का। वेदांता की बोर्ड मीट है सेकेंड इंटरिम डिविडेंड पे आज। <clears throat> कैश के नंबर्स आपकी स्क्रीन पर आएंगे। शैले और प्राज अच्छे हैं, इवन वीनस पाइप्स अच्छे हैं। साइंट और वीएसटी इंडस्ट्रीज के नंबर्स खराब, वीएसटी के खैर कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट भी है, इसीलिए हरकत में। आ, आज जो लिस्टिंग होनी है उसके पीयर्स रडार पे रहेंगे। Gujarat Ambuja export, Sukhjeet starch, Gulshan poly, ये सब पीयर्स हैं सैंडस्टार के। और नतीजों के लिहाज से इंपॉर्टेंट दिन, चार निफ्टी के और पांच वायदा बाजार के रिजल्ट्स हैं, सब आपकी स्क्रीन पर।
ओके, शुक्रिया आशीष इस पूरे एक्शन को स्क्रीन पर रखने के लिए विद प्राइस बिहेवियर, बहुत बहुत शुक्रिया। अब आते हैं जरा इस प्री ओपन की ट्रेजेक्टरी पे। Anuj, levels to watch plus day trader के लिए क्या लेवल्स रहेंगे? अनुज, बैंक निफ्टी पचास चार सौ छप्पन यानी चार सौ बत्तीस अंक नीचे। और अनुज, ये जो आरबीआई के ड्राफ्ट नॉर्म्स हैं, स्पेशली उन बैंकों के लिए क्या मायने हैं जिनकी ज़्यादातर बैंकिंग ही मोबाइल पे होती है, ऐप पे होती है। I mean for instance ICICI bank, यहाँ तो मेरे ख्याल से मैं कभी ब्रांच में गया ही नहीं कभी यहाँ पे मैं।
बिल्कुल। देखिए वीरू, एक चीज़ बहुत क्लियर है, कल भी मैं क्लोजिंग में क्या अप्रोच थी कि निफ्टी में लॉन्ग कैरी करें, बैंक निफ्टी को छोड़ दें। और market यही होती हैं चीज़ें, अगर आप ट्रेंड के साथ नहीं रहेंगे, अगर आप कुछ ना कुछ प्रीएम्प्ट करने, बहुत लोग प्रीएम्प्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत लोग कह रहे हैं कि प्रीएम्प्ट करते हैं, चलिए प्रॉफिट बुक कर लिया, प्रीएम्प्ट करते हैं, उससे कुछ होगा नहीं। और जब market बैंक निफ्टी पे चलना शुरू होगा, बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूँ मैं, जब बैंक निफ्टी चलना शुरू होगा तब उस पर भी बात करेंगे और तब उस पर भी अप्रोच लेंगे, लेकिन अभी बैंक निफ्टी को छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। पहले बैंक निफ्टी की बात कर लेता हूँ। इनफैक्ट बैंक निफ्टी पर मेरा व्यू यही रहा है कि इसको कुछ टाइम के लिए अकेला छोड़ दें और बैंक निफ्टी पर ट्रेड एक ही है, अगर रैली फेल हो तो उस रैली में उसमें वहाँ पर आप सेल करें। और यहाँ पर पहला सपोर्ट है पचास पाँच सौ पचास से पचास छः सौ, कल का लो, हम उसके नीचे खुलने की तैयारी कर रहे हैं। हालाँकि देख लेते हैं एक्चुअल ओपनिंग कहाँ होती है। फिर बड़ा सपोर्ट पचास दो सौ पचास से पचास तीन सौ और रेजिस्टेंस इक्यावन हज़ार। खैर रेजिस्टेंस की बात करना अभी तो बेमानी है क्योंकि इतना बड़ा गैप डाउन हो रहा है। अब निफ्टी की बात करते हैं। निफ्टी पर चौबीस दो सौ से चौबीस दो सौ सत्तर कल का लो और ट्वेंटी डेमा पहला सपोर्ट, और उसके बाद चौबीस हज़ार पचास से चौबीस हज़ार सौ बजट डे का लो वीरो, और रेजिस्टेंस चौबीस पाँच सौ से चौबीस छः सौ इस हफ्ते का हाई, और चौबीस सात सौ पचास से चौबीस आठ सौ जो कि ऑप्शन जोन है। तो यहाँ पर बाय जोन बनेगा चौबीस तीन सौ पचहत्तर से चौबीस चार सौ पच्चीस के आसपास, और एड जोन बनेगा चौबीस तीन सौ चौबीस तीन सौ पचास के आसपास, और एक स्टॉप लॉस रहेगा चौबीस दो सौ का। बैंक निफ्टी पे वापस बात करते हैं। आप देखिए आज आप IndusInd bank, Axis bank, Kotak bank, H D F C bank, I C I C I bank, top five Nifty losers सारे के सारे प्राइवेट बैंक्स, वही बैंक्स जो सारे के सारे जो डिपॉजिट्स हैं वो मोबिलाइज करते हैं। वीरू मुझे याद नहीं है मैंने लास्ट टाइम ब्रांच कब विजिट की थी। आई डोंट थिंक मैंने पिछले अपने 18 से 20 साल में मैंने या तो ब्रांच विजिट करी हो, एटीएम कभी-कभी विजिट कर लिया तो अलग बात है, वरना मुझे याद नहीं मैंने कब ब्रांच विजिट करी थी। ब्रांच होती क्या मुझे तो पता भी नहीं है इनफैक्ट अब, मतलब दिखती कैसी है ब्रांच।
वही <laughs> वही मेरे ख्याल से लास्ट टाइम मैं भी कभी कोई डीडी बनवाना था तो गया था, अदरवाइज मैं भी ब्रांच कभी विजिट नहीं किया। खैर कभी कभी जो होता है वरदान, वही अगर आप देखें थोड़ा सा अगर आप देखें आपके लिए जो पेनफुल होता है। खैर ये निफ्टी निफ्टी बैंक के लिए आपको अप्रोच मालूम चल गई। निफ्टी बैंक ओपन होगा डीप कट्स के साथ और सारे प्राइवेट बैंक्स बैकफुट पे हैं। 5456 और एसबीआई भी इवन बैकफुट पे लगभग चार रुपए नीचे ट्रेड करता हुआ। अनुज के पास चलते हैं इस।